फ्रेंड्स आज हम देखेंगे यूनीट वान यानी चाप्टर वान किसका मोबाइल एप्लेकेशन डेवलपमेंट सिख सेमिस्टर का ये जो बुक है सो इसका फर्स्ट यूनीट है एंड्रोइड एंड इट्स टूल्स सो इस चाप्टर में हम एंड्रोइड रिलेटेड जो भी है वो सब देखेंगे सो फर्स्ट पॉइंट है इंट्रोड़क्शन टू एंड्रोइड सो यहाँ पर एक चोटी सी डेफिनेशन है सो यहाँ पर यह जितना भी अंडर्लाइड है यह है इसकी डेफिनेशन सो इस पेज पर बस इतना है और नेक्स्ट पेज पर देखेंगे अभी सो आगे है यहाँ पर एक बड़ासा चाप्ट और इस चाप्ट में है एंड्रोइड के वर्जन्स सो यह फिगर मान लो और नीचे जो टेबल है इसमें वही है यहाँ पर कोडनेम है एंड वर्जन नंबर्स एंड इनिशेल रिलीस डेट मतलब यह वर्जन कब रिलीस के गए थे और यहाँ पर है API level सो यह यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पर एंड होता है चाओ तो तुम यहाँ पर इसका screenshot ले सकते हो और नेक्स पेज पर है यहाँ पर Android ecosystem सो यहाँ पर इसके three types जो आते हैं सो इनको यहाँ पर यह detail में दिया गया है और यहाँ पर जो next है Need of Android जो Android की need क्यों है हमें सो यहाँ पर जो point भी है और यह detail में भी है सो यहाँ पर first जो need है हमें Android market Android जो market है इसके वज़े से हमें Android की need है और customization and next routine जो हमारा routine है अब यह point तुम detail में पढ़ोगे तब तुमें समझ में आएगा and next जो है the Android community और आगे भी है यहाँ पर five number and six और यहाँ पर next जो point है यह है feature of Android so Android में कहके features है यह सब है so यहाँ पर यह जो underline है यह important है और तुम इसे screenshot ले सकते हो और यहाँ पर भी यह जो है सारे के सारे एक दोल और यह 8 यह भी feature है और यहाँ पर आगे भी feature है जैसे beautiful UI storage और बहुत कुछ so यहाँ पर total 20 features है Android के so exam में इन में से कोई भी 8 या फिर 4 पुछे जाते है so यहाँ पर यह चोटे चोटे है तुम इनको prepare कर सकते हो और यहाँ पर जो next point है tools and software requirement for development and android application so जित्ता भी है underline है so तुम इसको screenshot यहाँ जो भी important है और कल दो यहाँ पर भी है versions and next है यह है android ies so यह छोटी सी definition उची जाते है हमें so यह तुम यह आपर इसका screenshot ले सकते हो और next है android architecture so इसकी कई बार यह जो chart है यह diagram है यह table निकालने के लिए equation आता है so तुम अभी लिखने को ही का जाए तो यह लिख सकते हो यह पर यह detail में है और chart निकालने का होगा तो यह निकाल सकते हैं और यह पर कुछ question है इस chapter के end में लिख चाप्टर के जो question है जो unit test में भी आ सकते हैं और exam में भी इन में से ही कुछ आते हैं so तुम इनका screenshot निकालो वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को like करना और कुछ भी कहना हो तो नीचे comment कर देना हम मिलेंगे ऐसे ही किसे निव वीडियो में अब तक के लिए बाए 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 किसे ही में अब आते हैं झाल